यहां प्रशासन का एंटी माफिया अभियान जारी है आपको बता दें कि आज हिस्ट्री शीटर शेक मुक्तियार के अवैद कबजे पर कारवाई की जा रही है ग्रीन बेल्ट की जमीन पर बने छे बड़े गोदाम जमीन दोस्त किये गए है वहीं शेक मुक्तियार के खिलाफ अलग-अलग थानों में मामले दर्ज थे जिसके चलते आज ये पूरी कारवाई की जा रही है नाबालिक को कमोड का पानी पिलाने पर चर्चाओं में आया था मुक्तियार और अलग-अलग थानों में मामले दर्ज हैं जिसके चलते अब ये कारवाई की जारी है आपको बता दें कि इन दौर में लगातार ये अभियान जारी है प्रशासन बहुती सक्थ हो गया है और एंटी माफिया अभियान जारी है इन दौर में जहां आज हिस्ट्री शीटर शेक मुक्तियार के अवैद कबसे परकारवाई की जारी इस खबर पर हमाई साथ अपडेट के लिए अखिलेश जुड़ चुके हैं बुल्डोजर लगा अतार चल रहे हैं और आज हिस्ट्री शीटर शेक मुक्तियार के अवैद कवजे पर भी कारवाई हुई क्या अपडेट है इस खबर पर तिल्कुल सुबानगी जो अंदोर पुलिस है और प्रशासय ने उन्होंने इंटी माफिया से ख़लाप एक अधियान चड़ा है और उसके लिए वाकाइदा पुलिस ने प्रशासय ने के सांथ एक समीक्षा बेठक के थी और इसमें इस्ट्री सेटर बदमासों के एक लिष्ट बनाई दी और उनकी कुंडली के आधार पर ये कारवाई की जा रही है जिसमें आज इस्ट्री सेटर मुक्तियार के अवेर निर्मान पर कारवाई की गई है जो कि उतने तेरा ऐसे गोदाम थे जो बना रखे थे और उन तब बाकाइदा ग्रिंवेल्ड के जमीन थी और उन पर किराय बसूल कर रहा था और जब मुक्तियार सब चर्चा में आया तब नावालिक लड़की के साथ इसने मारपीट की थी और कमोड का पानी पिलवाया था और उसके बाद इसका बीडियो बारल होने के बाद पुलिस ने कारवाई करते हुए इससे जेल भेज दिया था पहले भी सेख मुक्तियार के खिलाब कारवाई की गई थी जब कमलना स जी बहुत बहुत धन्यवाद अखिलेश आपका तमाम जानकारी के लिए तो सरकार का गुंडो पर बुल्डोजर अभियान जारी है जिसके चलते आज हिस्ट्री शीटर शेक मुक्तियार के अवैद कवजे पर कारवाई की गई और वहीं छे बड़े गोदाम जमीन दोस्की झाल